हे गाइस, मैं हूँ सरिता, Cook with Sari में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं dhania ki chutney. Dhania ki chutney बनाने के लिए हमें चाहिए धनिया, अदरक, हरी मिर्च, जीरा और दही। तो चलिए दोस्तों, देरी ना करते हुए आज का रेसिपी शुरू करते हैं। पहले हम ये धनिया ले लेंगे। इसका जो ये जो डंठल है ना, ये आधा काटना है, पूरा नहीं काटना है, बस आधा नीचे नीचे से काट लेना है। उसके बाद हम इसको अच्छे से धो लेंगे। चलिए, मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। अब चलते आगे की प्रोसेस की ओर। उसके बाद हम यहाँ पे एक ग्राइंडर ले लेंगे, उसमें ये सारा धनिया डाल देंगे। उसके बाद दो छोटे टुकड़े अदरक लेंगे और चार पांच हरी मिर्च ले लेंगे। मैंने यहाँ पे ये तीखी हरी मिर्च लिया है। फिर हम इसमें हाफ स्पून जीरा डाल देंगे। उसके बाद हम एक ऐसे इंग्रेडिएंट डालेंगे जो कि ऑप्शनल है, वो है ब्लैक सॉल्ट। वो आपकी ऑप्शनल है, आपकी मर्जी डालें या ना डालें। फिर हम इसमें डालेंगे दही। मैंने यहाँ पे आधा कप दही लिया है, लेकिन पहले मैं तीन स्पून दही डालूंगी, फिर बाकी दही बाद में डालेंगे। चलिए इन सबको हम पहले ग्राइंड कर लेते हैं। इसको हम ऐसे एक मिनट तक ग्राइंड करेंगे। थोड़ी देर ग्राइंड करने के बाद हम चेक कर लेंगे कि ये अच्छे से ग्राइंड हुआ कि नहीं। देखिए, ये अभी तक अच्छे से ग्राइंड नहीं हुआ है। फिर से हम इसको और एक बार चलाएंगे। उससे पहले हम इसमें थोड़ा सा फिर से दही डाल देंगे। जो आधा कप में से बचा के रखा था ना, वो दही हम इसमें डाल देंगे। दही डाल के फिर से हम इसको ग्राइंड करेंगे। इसका ढक्कन हम बंद कर लेंगे। फिर से हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। Dhania ki chutney में दही के बदले हम नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दही का फ्लेवर चटनी में अलग ही फ्लेवर लाता है, इसलिए मैंने आज यहाँ पे दही का इस्तेमाल किया। चलिए देखिए, अब ये हमारा अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल देंगे। मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है, इसमें मैंने ये सारा पेस्ट निकाल दिया है। अब हम इसमें अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक डालेंगे। आप चाहे तो ग्राइंड करते वक्त भी डाल सकते हैं नमक, लेकिन मैंने बाद में डाला है। तो चलिए दोस्तों, देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना dhania ki chutney. चटपटा dhania ki chutney बनके तैयार है।
तो दोस्तों, अगर आज का वीडियो आप सबको पसंद आया तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.